गुजरात के बाद मुंबई में 1,800 नौकरियों के लिए 20-25,000 नौजवान सडक पर उत्रे ये तस्वीर मंगलवार को मुंबई एरपोर्ट के बाहर का हैं। पर लोडर के 600 और अन्य 1200 प्राइवेट पदों के लिए 25,000 से ज्यादा आवेदक पहुँच गए यूनिवर्स सिटिजन पार्टी के अध्यक्ष विनय बिरादर ने सरकार से निवेदन किया कि सभी 25,000 युवाओं को 5-10 दिन में सरकारी नौकरी और सरकारी सुविधाएं दी सरकार से निवेदन है कि सभी युवाओं को सरकारी नौकरी दी जाएं और उनको सरकारी सुविधाएं भी दी जाएं 5-10 दिनों के अंदर पुरा लाइन लगे, नाइट शेफ पुरा लगे, पर्फिक्ली दी जाएं 5-10 दी जाएं ए रमाई खुटे चुरतो अंदर कि अंदर लें लेंगे वेंगे भी किलें परेशान हो जो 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 सरकार से निवदन है कि सभी युगाओं को सरकारी नोकरी दी जाएं और उनको सरकारी सुविधाएं भी दी जाएं पांच से दस दिनों के अंदर जहां आप अपनी बार फुरी आजादी के साथ 100% freedom of speech के साथ रख सकते हैं जहां ख़वरों के साथ साथ अपने विचार भी रख सकते हैं और अगर आप अपनी पार्ट रखना चाहते हैं तो वो आप अपने परस्नल ग्लॉब पेज पे आप पबिश कर सकते हैं तो वो आप अ अपनी आईडी रेइस्टर करें खबरें और अपनी बातें पबिश करें खबर के लिए बने रहिए यूसीप्यवाइस के साथ यूसीप्यवाइस देश की अवाज